इस साल अब डली पुलिस कॉंस्टेबल की 5512 पदो पर सीट यहाँ पर विकेंट है ओ लोगों को यह डाउट था कि क्या मैं डली पुलिस कॉंस्टेबल और SSC GD की विकेंट सी एक साथ आएगी तो आज की इस वीडियो में जितने भी आपके डाउट थे जो आपने कमेंट सेक्शन में मुझे लगातार कमेंट किये थे उन सारे टोपिक पर हम चर्चा करेंगे तो वन बाई वन मैं कोशिश करूँगे आपके सारे डाउट यहाँ पर दूर हूँ तो चले स्टार्ट करते हैं सबसे पहला आपका डाउट था कि मैं दिल्ली पुलिस कॉंस्टिवल की विकेंट सीट और जो लगातार आर्ट यह रिप्लाई जा रहे थे उनके बारे में बताईए दूसरा यह कि हाले में SSC और डेली पुलिस के बीच में जो MOU साइन हुआ है उसके बारे में हम चर्चा करेंगे थर्ड हम बात करेंगे विठाईल कंडिडेट 2020 और 2023 के बारे में देन कोर्ट केस 2020 और 2023 के बारे में फोर्थ हम बात करेंगे 2023 की भरती में जो 571 seat vacancy उनका क्या हुआ तो जितने भी आपके doubt रहे वो सारे इस वीडियो में include होंगे आप वीडियो को बिना skip किये starting से अन तक जरूर देखे ना ताकि आपका कोई भी doubt यहाँ पर ने रहे हो सके वीडियो लंबी हो जाए तो आप इसको टोर्क्स पर देख सकते हैं बट वीडियो आपको skip नहीं करना है और इस वीडियो को देखने के बाद में आपका कोई भी doubt यहाँ पर नहीं रहेगा तो चलिए start करते हैं आपके साड़े doubt को दूर करने के लिए एक एक data मैंने यहाँ पर लिखाया है calculation with proof और एक authentic information आपको मिल पाये ताकि आपके एक भी doubt यहाँ पर नहीं रहे तो इससे doubt दूर करने की कड़ी का अगर हम बात करें बेस क्या रहेगा तो बेस आपकी देली पुलिस भरती 2023 रहेगा देली पुलिस भरती 2023 की ब्रीफली मैं आपको पहले information देती हूँ इसमें कितनी seat वेकेंट रही थी कितने बच्चे यहाँ पर विठैल्ड में रखे गे थे कौन से ऐसे candidate है जो court case में रहे थे इसमें आपका 6976 candidate का final result declare हुआ और रिजल्ट के last page पे आपको बताया गया था कि देली पुलिस भरती 2023 में 118 candidate को हम विठैल्ड में रख रहे हैं ठीक है आप मैं बता देती हूं कि इसी भरती में 571 seat विकेंट थी है यानि कि 7547 में अगर आप 6976 घटाते हैं तो आपके 571 seat यहां पर विकेंट होती है डेली पुलिस 2023 में ठीक है या तो कोर्ट केस था या फिर जो किसी अन्य डिपार्टमेंट में अल्रेडी थे और डेली पुलिस को जॉइन करना चाते थे और जॉइन करने के लिए उन्हें अल्रेडी अपने डिपार्टमेंट को रिजाइन देना था उन्हें पर रिजाइन लेटर नहीं मिला या फिर discharge certificate उनके पास नहीं था तो 476 जिनको फाइनली जोइनिंग लेटर नहीं मिला था 65 को ही जोइनिंग लेटर मिला था मार्च अपरेल तक आते आते हैं अब इन 65 की जोइनिंग भी दो अलग-अलग आधारों पर की गई ठीक है rude toper 2,000 के जोइनिंग लेट को मार्च तक जोइनिंग दे गए और रिमेनिंग रहे हैं 45 को जुलाई तक जोइनिंग दे गई अब इन 45 के अलावार जो मैं 476 की बात कर रही हूँ, जैसे जैसे जो candidate court case वाले हैं, या जो candidate अन्य department के हैं, जिनको resign certificate मिल गया है, discharge certificate मिल गया है, जिनका clean sheet हो गया है, court case का, उन सभी को एक साथ जुलाई तक joining दे दी गई है, और उनमें से भी जरूरी नहीं है, कि 476 ही यहाँ पर fulfill हुए है, जिन से भी को clean sheet मिली है, जिन से भी को resign certificate मिला है, discharge certificate मिला है, उने ही यहाँ पर joining दी है, ठीक है, तो इसका overall conclusion ये था कि 2023 की भरती में 571 seat according to your result and 476 में से कुछ बच्चे जिनको clean sheet नहीं मिला, resign certificate नहीं मिला, वो सारी seat यहाँ पर कि मैं कोर्ट केस 2020 और 2023 का क्या हुआ, देखे, मैं आपको पहले ही बताया था कि कोर्ट केस 2020 और 2023 का डेटा यहाँ पर prepare किया जा रहा है, बहुँ जल दिस में result आजाएगा और वैसा ही हुआ, कोर्ट केस 2020 और 2023 के अभी fix data नहीं है कि कितने candidate को यहाँ पर जोइनिंग दिए, हाँ, जिनको clean sheet मिल गई है, जो बिल्कुल कहें तो बिल्कुल crystal clear है, इन्होंने कोई भी किसी type का crime नहीं किया है उन सभी को यहाँ पर जोइनिंग दिखी थी 2829 जून को यहाँ पर एक जूलाई वाले candidate के साथ ही इनको यहाँ पर जोइनिंग दे दी गई थी next doubt आपका रहता है with health candidate के बारे में मैं with health candidate 2020 2023 का क्या हुआ दो को with health की status में आपको बता देती हूं सबसे पहले तो आपको पता होना चाहिए आपकी with health आपकी सवजे से रखे जाते हैं 2-3 इसके reason हो सते हैं सबसे manally reason आपका यह हो सता है कि आपका document incomplete हो दूसरा हो सता ही कि आपका biometric यहाँ पर ढंक से नहीं हुआ हो या फिर आपका signature handwriting यहाँ पर match नहीं हुआ 4 और सबसे बड़ा reason आपका हो सकता है क्रिमिनल रिकोर्ड 2020 का with health देखें और दूसरी और हम 2023 का with health देखें तो दोनों को समझने की कोशिश कीजेगा 2020 में 625 candidate को with health रखा गया था जिनमें की 125 प्लस candidate को हमारे batch के साथ में joining दे दी थी जब हमारी joining हुई थी उसके date से 2 महिने के अंतराल पर with health को यहाँ पर joining दे दी यानि कि 2020 का status देके तो 490 candidate अभी भी with health पर है सेम बात करते हैं हम 2023 की 2023 में 118 candidate अभी भी with health पर है तो with health candidate वालों को क्या करना है continuous मैं अगर 2023 की status बताती हूं तो RSL भरती विभाग ने अभी जून एंडिंग के आसपास इने यहाँ पर बुलाया था and new police line Kingsway camp में recruitment cell का office है वहाँ पर आप सभी को बुलाया गया था तो आपके लिए एक suggestion है कि आप continuous RTA लगाए और time to time update लेता ही आरसल NPL में चाकर अब सबसे यदर doubt आपका Delhi Police Constable की weekend seat और continuous जो RTA reply आ रहे थे उनको लेकर था तो मैं one by one आपके सारे doubt यहाँ पर दूर गरूंगे सबसे पहले देखिए आपकी March में joining दी जाने थी और फरवरी तक RTA का reply आया था कि 945 पदों पर seat weekend है एक बात मैं आपको अच्छे से बता देती हूँ जब तक आपका result आजाता है doesn't matter जब तक आप वहाँ पर आमद नहीं करवा लेते हैं आप पुलिस परसनल यहाँ पर count नहीं होते हैं यानि कि आपकी seat वहाँ पर vacancy रहते हैं अगर हम देखे तो 9465 में से जो 2023 के candidate यहाँ नह लगबग 2489 candidate की यहाँ पर seat vacant है यानि कि लगबग मान लीजए 2500 पदों पर seat vacancy according to feb data ठीक है उसके बात में बात करती हूँ मार्च 2024 में मैंने खुद में RTI लगाय था और इसका मुझे reply मिला था counting of vacancies under process यानि कि जो vacancy की counting under process है वो इसलिये थी क्योंकि joining जो दो भागों में जुलाई तक कुछ candidate को यहाँ पर joining दी जानी थी सेम फिर से RTI लगाय गया जो की जून में बताया गया 5441 पदों का जून एंडिंग तक आते आते इस RTI में candidate की संख्या लगबग बढ़कर 500 प्लस हो गई यानि कि मैं अगर बात करते हूँ 2024 में आपकी विकिंसी के आने की प जुए यहां पर फुल्फिल नहीं हुए क्योंकि 571 तो नॉर्मली रिजल्ट में ही यहां पर क्लियर नहीं हुए और 476 ऐसे केंडिडेट थे जिनका किसी रिजिएं से यहां पर जॉइनिग लेटर अटक रखा था तो जितने केंडिडेट यहां पर रिक्वायर थे उतने 2020-2023 वालों को भी अभी बच्ची हुए अगर मैं बात करती हूं तो ओवर ओल देखें जुलाई एंडिंग तक है निकि अभी अगर मैं बात करती हूं तो 12 जुलाई तक एक और रिप्लाई आता है जिसमें की 5512 पदोपर सीट आपके विकेंट बताई जा रहे हैं ओवर ओल 76 में से कुछ जो रहे गए ते लगबग 600 संथिंग विकेंट सीट आपको मिलेगी और यह जो विकेंट सीट है वो नेक्स्ट जो भरती आएगी उसमें एड होकर आएगी यानिकि पचपन सो में आप 500 प्लस एड करें तो आपकी लगबग 612 पदोपर आगे आने वाली भरती में सीट आपकी यहां पर विकेंट मिलेगी अब डाउट यह रहता है कि मैं हमारी विकेंट सीट कब तक आईगी देखे मैं अगर SSC की और डली प्लिस की बात करती हूं तो खुशकबरी यह है कि SSC और डली प्लिस के विच में हाली में MOU साइन हुआ है आपकी भरती को लेक होता है दूसरी मैं बात करती हूं SSC GD का तो पहले से अनाउंस था कि उनकी वेकेंसी जो है 27 अगस्त को यहां पर रिलीज होगी और एक अच्छी बात में बताती हूं परसो ही मैं अगबार पढ़ रही थे तो मैंने उसकी एक विगपती में यह चीज देखी थी कि SSC ने सा में आपके सारे डाउट यहां पर दूर हूए अब जो आने वाली भरती है वो जल्द आएगी पर कब आएगी उसके बारे में कोई भी क्लियर इंफोर्मेशन नहीं दी जा सकती इंफोर्मेशन के वल इतनी है कि आपके 5000 से ज्यादा पचपन सो प्लस 600 सम्तिंग यानि कि 6000 सम्तिंग आपके वीट सीट यहां पर वेकेंट है और अब जो भरती आएगी वो आपके 25 से कलेंडर में यानि कि लगबग आपको मार्च तक देखने को मिलेगी इस वीडियो को देखने के बाद में आपके सारे डाउट यहां पर दूर हुएंगी एक दो डाउट और मैं एड करना चाहूंगी कुछ कैंडिडेट का यह कहना था कि मैम हमारे उपर कोर्ट केस है कि आम डेली पुलिस कॉंस्टिबल की तैयारी कर सकते हैं हाँ आप तैयार कुछ ऐसे कंडिडेटर जिनको डाउट था कि मैम क्या इसमें CET Compulsory है तो इसमें CET Compulsory होती है जैसे हम बात कर लेते हैं हर्याना पुलिस में CET Compulsory है तो एक इंद्रे सरकार की पुलिस की नोकरी है इसमें CET Compulsory नहीं है केवल 12 पास और 18 प्रस आपकी एज है तो आप इसक प्रशनों का जवाब कमेंट सेक्षन में देने की कोशिश करूंगे बाकी मिलते हैं नक्स वीडियो में तब तक के लिए जया हैं अभी के लिए कंक्लूजन यह है कि आपकी भरती जो है वो 2024 में आने के संभावना ने के बराबर है क्योंकि 2024 की लास्ट भरती आने थी अगस में जो कि SSGD की थी 27 अगस को यह विकेंसी आ जाएगी उसके बाद में मुझे ने लगता कि कोई विकेंसी आएगी अब जो आपकी विकेंसी है वो 2025 के कलेंटर में मिलेगी लगबग आपको मार्श तक देखने को मिलेगी I hope आपके सारे डाउट दूर हुए होंगे